साबूदाना खीर, जिसे हम लोग हर तरह के व्रत में, उपवास में खाते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा एनर्जी देता है, पेट भर करके हम लोग का फलाहार हो जाता है। आज उसको बनाती हूँ, आराम से बनाती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ना बनाने में ज़्यादा टाइम लगेगा, ना दूध फटेंगे और ना ही साबूदाना बहुत ज़्यादा चिपचिपाहट होगी, बहुत आराम से बनेगा। इसको बनाने के लिए यहाँ पर एक कप साबूदाना ले रही हूँ। यह एक सौ साठ ग्राम का ये कप है, उससे एक कप साबूदाना लीजिए और इसको दो से तीन बार वॉश कीजिए, जिससे साबूदाना का सारा स्टार्च निकल जाए। दो से तीन बार वॉश करने पर सारा स्टार्च वाला पानी निकल जाता है और इसके बाद इसमें पानी डाल करके उतना ही पानी डालेंगे जिससे ये पूरी अच्छी तरह से फूल जाएगा और इसमें ज़्यादा पानी नहीं बचेगा। आप अपने फिंगर से इसको देख सकते हैं, फिंगर डुबाइए इसमें, सिंक कीजिए और उंगली का जो फर्स्ट जॉइंट होता है वहाँ तक आप पानी डालिए और पानी डाल करके छोड़ दीजिए। एक से दो घंटा में ये पूरी तरह से फूल जाएगा। देखिए एक से दो घंटे हो चुके हैं, लगभग दो घंटे बाद ये अच्छी तरह से फूल गए हैं, देख सकते हैं आप। चलिए अब इसको बनाते हैं बहुत ही सिंपल मेथड से। यहाँ पर एक मोटे तले का बर्तन लीजिए, उसमें एक चम्मच घी डाल रही हूँ, शुद्ध घी डालिए और जो Dry Fruits आपको पसंद हो सारे डाल करके अच्छे से एक मिनट तक रोस्ट करके निकाल लीजिए। अब उसी कढ़ाई में आप एक चम्मच घी डालिए और पूरे बर्तन को अच्छे से ग्रीस कर लीजिए, जिससे साबूदाना हमारा चिपके नहीं। आंच को हमेशा धीमी रखनी है। अब इस घी में साबूदाना डाल दीजिए और इसको तब तक चलाना है, भूनना है जब तक कि सारा साबूदाना सिमट करके एक जगह आ जाएगा। आप इस तरह से बनाइएगा, कभी भी आपका दूध नहीं फटेगा, साबूदाना चिपचिपा नहीं रहेगा। आप देख सकते हैं साबूदाना सिमट गए हैं। अब इसमें मैं अभी दूध डाल रही हूँ। टोटल पाँच कप दूध है। जिस कप से मैंने साबूदाना डाला है उस कप से अभी मैं पाँच कप दूध डाल रही हूँ। बाद में एक कप दूध डालूँगी, यानी कि एक लीटर दूध में मेरा ये साबूदाना का खीर बन करके तैयार हो जाएगा। इसको आप छोड़िए नहीं, आप इसको लगातार चलाते रहिए जिससे साबूदाना मेहंदी में बैठे नहीं। अब इसमें चीनी डाल रही हूँ। जिस कप से साबूदाना लिए हैं उस कप से वन फोर्थ कप चीनी। ज़्यादा चीनी की ज़रूरत नहीं होती है, बहुत ही अच्छे स्वादिष्ट खीर बन करके तैयार होते हैं। सारे Dry Fruits डाल दीजिए और कुटी हुई इलायची पाउडर डाल दीजिए। देख सकते हैं कितनी अच्छी थिकनेस है खीर की। और जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे गाढ़े होते जाएगा। एक कप दूध जिसे आपने बचा के रखा है वो जब ठंडा होने के बाद पूरा गाढ़ा हो जाएगा तब उसमें डाल देना है। देखिए अभी ऐसा है, ये पूरा ठंडा हो जाएगा, पूरा मोटा हो जाएगा।
थोड़ी देर बाद देखिएगा खीर कितनी मोटी हो जाती है।
तब इसमें वो बचे हुए दूध को डाल करके इसके थिकनेस को बैलेंस कर देना है और सर्व करना है। कोई भी खीर बनाते हैं तो गर्म रहता है तो थोड़ा पतला दिखता है और जैसे जैसे ठंडा होता है मोटे होते जाता है। दूध हमेशा आप पहले से उबाल करके रख लें, वो दूध डालें। ये नहीं जो कच्चा दूध है उसको डायरेक्ट साबूदाना में डाल रही हूँ, वैसे में आपका दूध फट जाएगा और साबूदाना की खीर अच्छी नहीं बनेगी। पहले से दूध को उबाल करके आप रखिए, ठंडा होने दीजिए एकदम से। उसके बाद आप जब साबूदाना बनाने जा रहे हो तो उसमें आप डाल करके बना लीजिए, एकदम दूध नहीं फटेगा, आपका परफेक्ट साबूदाना का खीर बन करके तैयार हो जाएगा। ऊपर से भी आप ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर लीजिए। नहीं मन हो रहा है खुद के लिए बना रहे हो, नहीं डालने का मन है नहीं डालिए, कोई बात नहीं, ऐसे ही खाइए। बनाने के टाइम में आपने ऑलरेडी ढेर सारे Dry Fruits डाल रखे हैं, ऊपर से नहीं डालना है, खुद के लिए बना रहे हैं, प्लेन भी खा लीजिए, अच्छे ही लगेंगे, स्वादिष्ट लगेंगे। आप ऐसे साबूदाना खीर बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलती हूँ अगले रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye.